नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है पठान भाई का और इसका टाइटल है world number one army latest situation, दुनिया का नंबर वन भिखारी। चलिए भाई देखते हैं क्या बता रहे हैं पठान भाई।
आप देख रहे हैं पिछले दो तीन साल से काफी ज्यादा देशों के अंदर गेट आउट पाकिस्तान या गेट आउट पाकिस्तानी के ट्रेंड या कंपेन चलाए जा रहे हैं। उसकी वजह क्या है? देखें दोस्तों, मैं एक वीडियो आप लोगों को आज दिखाऊंगा। मैं इस गरीब का मजाक नहीं उड़ा रहा हूं। मुझे पता है कि पाकिस्तान के अंदर काफी ज्यादा गरीबी है। इतनी गरीबी दोस्तों कि इस टाइम दुनिया के अगर आप चार कोने घूम लें तो किसी देश के अंदर इतनी गरीबी आपको नहीं मिलेगी जितनी पाकिस्तान के अंदर है। उसका रीजन भी बताता हूं और ये भी बताता हूं कि अब वो लोग कर क्या रहे हैं। सबसे पहले ये वीडियो देखिए दोस्तों इस बाबे की। ये तो फिलहाल पाकिस्तान के अंदर है, लेकिन यही काम सारे जो है ये लोग बाहर देशों में जाकर भी करते हैं। ये वीडियो देखिए दोस्तों, इसके बाद एक और भी वीडियो दिखाऊंगा, वो थोड़ी फनी है, लेकिन उससे पहले इस वीडियो को देखिए, सुनिए और समझिए।
अस्सलाम जी, ये देखें जनाब, ये हाल है इन लोगों का। हाँ जी, क्या हुआ तुझे? हाँ, खोल खोल इसको, खोलो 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 खोलो, जल्दी करो, खोलो इसको।
रिपोर्ट्स हैं इसके हाथ में,
ये इसका हाथ काटा हुआ है, ये माजूर है, मांग रहा है, ये दिखा रहा है कि ये पुलिस अस्पताल की रिपोर्टें हैं, मेरा हाथ कट चुका है तो बहुत बुरा हाल है, मेरी मदद की जाए। तो ये अल्लाह ताला खैर करे, इसका हाथ काटा हुआ है, आप खुद देख लें कि इसका हाथ कितना काटा हुआ है, ये मुस्तहिक है या नहीं है। देखते हैं नीचे से क्या निकलता है। शाबाश शाबाश शाबाश, जल्दी कर, खोल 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 खोल, आगे आगे, बाहर बाहर निकाल।
ਲਾ ਦੇ ਲਾ ਦੇ ਪੱਟੀ ਲਾ ਦੇ।
ਉਹ ਲਾ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਲਾਇਆ ਸੀ ਖੋਪਾ ਜਿਹਾ ਚਾੜਿਆ ਉਦਾਂ ਹੀ ਲਾ ਲੈ।
ਖੋਲ ਦੇ ਖੋਲ ਦੇ ਖੋਲ ਦੇ।
ये देखें जी, इसका हाथ काटा हुआ है, तो देखिए अल्लाह ताला खैर करे कि नीचे से क्या निकलता है। ओए होए होए होए
इतनी मुश्किलों से खुल रहा है भाई।
ओए होए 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 होए, अल्लाह अकबर, हाथ इसका कटा हुआ है, देखिए अब नीचे से क्या निकलता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जल्दी खोल, जल्दी इधर हाथ, हाथ, हो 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 हो, निकाल निकाल, हाथ
ਖੋਲ ਦੇ ਖੋਲ ਦੇ ਖੋਲ ਦੇ ਜਲਦੀ। ਸ਼ਾਦ ਲਓ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾ।
ਹੱਥ ਕਰ ਇੰਜ ਇੰਜ ਕਰ।
सीधा कर।
हाँ तो सही सलामत है। मतलब ये धोखा दे रहा था बेसिकली, ये अपने आप को मजबूर दिखाकर ये पाकिस्तानी धोखा दे रहा था। खैर लेकिन क्या करेगा, हो सकता है शायद वो मजदूरी ना मिल रही हो, काम ना मिल रहा हो, घर पर बच्चे भूखे हों, खुद भूखा हो, तो क्या करेगा बंदा? यही करेगा। पेट की आग बर्दाश्त कब तक होगी? एक दिन, दो दिन, तीन दिन, कब तक होगी? कुछ ना कुछ तो करेगा वो अगर उसे खाना नहीं मिल पा रहा है।
खैर।
सीधा कर उंगलियां, उंगलियां सीधी कर, उंगलियां सीधी कर, नीचे
कर कर।
डॉक्टर साहब ने देखो जी हाथ सही कर दिया है, हाथ सीधा कर दिया।
कर। ये देखिए डॉक्टर साहब ने इसका हाथ सीधा हो गया, कटा हुआ हाथ बिल्कुल ठीक हो गया, कटा हुआ हाथ बिल्कुल ठीक हो गया।
वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी वाह। राणा साहब जी।
ये वीडियो आप लोगों ने देख दी। मुझे इस गरीब के ऊपर कुछ नहीं बोलना, क्योंकि देखे एक कहावत है, कहते हैं जिस देश में जिस देश में लोग रोटी के लिए चोरी करें या रोटी ही चोरी करें तो भाई उस चोर का हाथ नहीं, वहां के पीएम, प्रेसिडेंट, किंग, प्रिंस जो भी होता है उसका हाथ काटना चाहिए। लेकिन यहां पर यह अवाम की हालत है पाकिस्तान के अंदर। गेट आउट पाकिस्तान का ट्रेंड बाकी देशों में क्यों चल रहा है? क्योंकि पाकिस्तान के ज़्यादातर लोग जो है वो वीज़ा और टिकट खरीद कर जाते हैं पड़ोसी देशों में, जितने भी कंट्रीज हैं इसके आसपास या थोड़े दूर, वहां जाकर ये नौटंकियां करते हैं और इस नौटंकी के जरिए वो लोग वहां पर पैसा कमाते हैं। देखिए ये तो पाकिस्तान है, इन लोगों को पता चल गया, उन लोगों ने इन्वेस्टिगेशन की होगी, इसका पीछा किया होगा कि इसने हाथ के ऊपर जो है फालूदा लगाया हुआ है। लेकिन भाई आउट ऑफ कंट्रीज में कौन देखता है? एक तो बिजी कंट्रीज होती हैं, लोगों को काम होता है तो इतना टाइम नहीं कि वो किसी के पीछे लग जाए, तो वहां बैठकर रोड पे सड़क पे लोग भीख मांगते हैं। अब दोस्तों पाकिस्तान के अंदर आप इलेक्शन की हालत देखिए कि इलेक्शन में नवाज शरीफ, इमरान खान, जरदारी और पता नहीं हलवाई जो भी है, आपस में सब लोग इलेक्शन को लेकर एक दूसरे को मार काट भी रहे हैं, एक दूसरे के जो कैंडिडेट्स हैं जो इलेक्शन लड़ रहे हैं उनको भी मार रहे हैं, घर जला रहे हैं, अटैक कर रहे हैं एक दूसरे के ऊपर। और ये सब कुछ सिर्फ इस वजह से हो रहा है कि पाकिस्तान की बची कुची चमड़ी जो है वो निकाल दी जाए। आईएमएफ ने एक नई रिपोर्ट में अभी कहा है दोस्तों, इलेक्शन के अभी जो इलेक्शन हो रहा है दो तीन दिन से, इस इलेक्शन को लेके कि पाकिस्तान के इलेक्शन के सिस्टम को देखकर ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान बहुत डेंजरस हालत में है और कंप्लीटली जो है वो डिफॉल्ट हो जाएगा। ये आईएमएफ बोलता है। ये वो आईएमएफ है जिसके इशारों पे पूरा पाकिस्तान नाच रहा है कि थोड़े पैसा मिल जाएंगे। आज वो खुद ये बात कर रहा है इनके इलेक्शन को देख के। सारी झूठी बातें, हम सड़क बनवा देंगे, हम आपको जॉब दिलाएंगे, हम आपको पानी दिलाएंगे, हम नया पाकिस्तान बनाएंगे, हम जो है लड़कियां नचवाएंगे इस्लामाबाद में, हम ये करेंगे वो करेंगे, कुछ नहीं मिलता।
कुछ भी नहीं मिलता, ना स्टूडेंट्स को मिलता है, ना आम आवाम को मिलता है, ना जो उनकी बजट है, जो सालाना बजट ये लोग लगाते हैं, ना स्कूल पे लगता है, ना एजुकेशन पे लगता है, ना किसी पार्क सड़क पे लगता है, ना किसी हॉस्पिटल्स पे लगता है, सीधा जाता है आर्मी के जेब में। अब पाकिस्तान को देखें, ये तो बात क्लियर है कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन तो और हैं, पार्टियां आपस में तो लड़ भिड़ रही है, लेकिन मास्टरमाइंड इनका कोई और है और वो मास्टरमाइंड एक पार्टी को बनाता है, लेके आता है, फिर जब उसको पता चल जाता है यार अब ये हमारे नुकसान में हो गया, उसको जेल में डालता है। और आपको पता है कि वो कंपनी आसिम मुनीर की है। आसिम मुनीर बाजवा का चेला जो है वो आज बैठा हुआ है उस कुर्सी पर जहां पर अवाम की चमड़ियां उधेड़ी जाती है। अब ये बताइए कि पाकिस्तान को इतना अरसा हो गया, ये जो पार्टियां अभी पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन लड़ रही है, इन्होंने कितने कितने साल सरकारें की हैं पाकिस्तान के अंदर, कितने कितने साल तक इनकी सरकारें रही हैं पाकिस्तान के अंदर, 10-10 साल, 20-20 साल, 15-15 साल, 5 साल, 6 साल, 3 साल, लेकिन पाकिस्तान बेहतर नहीं हुआ, बदतर हुआ जा रहा है। इलेक्शन जो हो रहे हैं, पार्टियां अपनी आवाम को बोलती है हम आपको पानी दिलाएंगे, गैस लेके आएंगे, आटा दिलाएंगे, रोटी दिलाएंगे, लेकिन इनके हाथ में कुछ भी नहीं है। वो आते हैं।
और यकीन मानिए कि हालात बद से बदतर होने वाले हैं। अभी जिन हालातों को आप बदतर कह रहे हैं ना, वो बदतर नहीं है, बद से बदतर। और ये बद हैं, अभी बदतर होने वाले हैं। क्यों? इसका एग्जाम्पल देता हूं मैं। आज ही जियो न्यूज की खबर में पढ़ रहा था कि जो ऑटोमोबाइल कंपनीज है आपके यहाँ की, उन्होंने कहा है कि भैया हमें कुछ रियायत दे दो, बख्श दो, हम बड़ी मुश्किल में हैं। 25% टैक्स आईएमएफ के कहने पर, आईएमएफ की नीड्स को पूरा करने के लिए, भाई आईएमएफ से पैसे लिए हैं आपने तो बदले में तो देना पड़ेगा ना, आपको एक प्लान देना पड़ेगा। तो आईएमएफ की नीड्स को पूरा करने के लिए 25% जो है सेल्स पर टैक्स लगा दिया है 1400 सीसी की गाड़ी और उससे ऊपर की गाड़ियों पर पाकिस्तान में। अब जो बची खुची गाड़ियां जो वहां पर असेंबल होती हैं वो सारी कंपनियां पगला गई हैं, करें कि भैया ये तो ऐसा है जैसे मरे हुए को मारना। आप समझ रहे हो? ये हेडलाइन दी है जियो ने, और ये मेरे देश का अखबार नहीं है, ये आपके देश का अखबार है। आप देख रहे हैं ना, ये हाल, मरे हुए को मार रही है सरकार। सोचिए, आईएमएफ की नीड्स को पूरा करने के लिए। इसके अलावा अभी 2-3 दिन पहले ही गैस की कीमतें आपके यहां फिर से बढ़ाई जा चुकी हैं, जो 1 फरवरी से लागू हो गई। जिस गैस पर आपकी रोटी बनती है वो गैस महंगी हो गई है, और बिल भरिए। दूसरा, पेट्रोल डीजल फिर महंगा होने वाला है, 11-12 रुपए लीटर। तो आपका चलना भी मुश्किल है, आपका खाना भी मुश्किल, चलना भी मुश्किल। आप सोचिए किस तरफ बढ़ रहे हैं आप लोग।
आप जो भी आम पाकिस्तानी है उसको अंदाजा भी नहीं है कि उसके ऊपर कितना बड़ा पहाड़ टूटने वाला है, जरा भी अंदाजा नहीं है आप लोगों को। लेकिन आप लोगों की नफरत कम नहीं हो रही, इस नफरत ने आपको डुबा दिया है, दूसरों के खिलाफ साजिशों ने आपको बर्बाद कर दिया, लेकिन अभी भी आपको बात समझ में नहीं आ रही।
हैं, अपना बिजनेस चलाते हैं। नवाज शरीफ की शुगर मिल, स्टील की कंपनियां जो है, लोहा पूरा पाकिस्तान से बाहर ले जाके बेचना, इंपोर्ट एक्सपोर्ट सब कुछ। और वो दूसरी पार्टी, वो क्या नाम है, बिलावल टट्टू, तो बिलावल टट्टू उसके अब्बा के इतने सारे जो है वो अड्डे, जुए के अड्डे, शराब के अड्डे, शराब की दुकानें, जहां नाइट क्लब, जहां गंदा काम वो पीपल्स पार्टी का। अब रही बात इमरान खान की, उसकी औकात ही नहीं रही भाई, जेल में डाला हुआ है। इमरान खान जो है अपने कद से ज़्यादा बातें करने लगा था, तो उसको जो है अमेरिका ने आसिम मुनीर को जो है वो कान का एक टोंका दिया कि चल भाई डाल इसको अंदर, और कर दिया उसको अंदर। ये इनकी हालत है। और अवाम जो है वो इस हालत तक पहुंच गई है कि अपने हाथ पे पालूदा लगा के सड़कों पे घूमती है कि भाई अल्लाह के नाम पे दे दो, घर में कुछ भी नहीं है। हम गरीबी पे बात नहीं कर रहे, गरीब तो दुनिया में बहुत सारे होंगे, लेकिन ऐसे नौटंकी आपको दुनिया में कहीं भी नहीं मिलेंगे जो पाकिस्तान के अंदर है। और इसी नौटंकियों की वजह से आज बहुत सारे पड़ोसी देशों के अंदर पाकिस्तान का गेट आउट किया जा रहा है। और एक बात साथ में और, और बताता चलूं दोस्तों कि फिलहाल पाकिस्तान ने जो है, पाकिस्तान के बहुत सारे लोग अफगानिस्तान का वीज़ा लेने के लिए इस्लामाबाद में लाइनें लगा के खड़े हुए हैं कि अफगानिस्तान जाएंगे, वहाँ पर काम करेंगे। वहाँ पे ट्रेंड चल गया है कि भाई वहाँ का पैसा यहाँ पर डबल ट्रिपल बन रहा है, अब अफगानिस्तान जाके काम करेंगे। अब ये जो बाकी देशों से निकाले गए हैं, इनकी तोपों का रुख हो चुका है अफगानिस्तान की तरफ। अब ये अफगानिस्तान आएंगे, अफगानिस्तान के सड़कों पे भीख मांगेंगे, वहाँ पे अपना हाथ पाँव पे पालूदा लगाएंगे, फिर बोलेंगे कि भाई अल्लाह के नाम पे दे दो, मैं बड़ा भूखा हूँ, पाकिस्तान से आया हूँ। तो ये इनकी हालत है दोस्तों। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय।
तो दोस्तों ये था पूरा मामला, अभी आपने देख लिया। अब उस भिखारी की कहानी क्या है, वो जानबूझकर ऐसा कर रहा है या मजबूरी में कर रहा है, ये मुझे भी नहीं पता, I don't know. लेकिन हाँ, जो कैमरे पे दिख रहा है उससे है कि भाई फर्जीवाड़ा कर रहा है, बेईमानी कर रहा है, धोखा दे रहा है। अब उसके पीछे की वजह क्या है ये तो वही बता सकता है या वहाँ के लोग बता सकते हैं। जाहिर सी बात है, भीख मांगना सबसे ईजी काम है, ईजी मनी है, और ये पाकिस्तानी पूरी दुनिया में जाकर कर रहे हैं, मुस्लिम देशों में भी कर रहे हैं, अलग अलग देशों में कर रहे हैं। मुझे याद आ रहा है दो वीडियो तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि एक तो दो क्या तीन दिखा देता हूँ। एक तो जो जापान वाला मांग रहा था बंदा पाकिस्तानी, एक जो लड़की थी जो मांग रही थी यूएई में शायद भीख मांग रही थी, और एक और लड़की थी जिसने बताया कि भीख मांग मांग कर उसने फ्लैट, बंगला, गाड़ी सब कर लिया है। देखिए
苏在个，把这个当风水的，风水的，那么。
ये देखिए, मैं हूँ दुबई में और यहाँ के लेबर के वीज़े बंद हो चुके हैं। किस वजह से बंद हुए हैं उसकी बड़ी वजह आपको दिखाते हैं। ये देखें जी, यहाँ पे पाकिस्तानियों ने आ, वो क्या कहते हैं, कच्ची गिरी बेचना शुरू कर दी है। हर सिग्नल पे खड़े हुए हैं। ये देखें, वो सिग्नल पे खड़ा है जनाब। ये देखें इनके हालात, यही हरकतें हैं इनकी जिस वजह से दुबई की गवर्नमेंट ने लेबर के सारे वीज़े ही बंद कर दिए हैं। यहाँ पे लेडीज़ आके वीज़ों पे और आगे ये मांगने वाली बन के बैठी हुई हैं जी, ये मांग रही हैं लोगों से पैसे, देख सकते हैं आप। तो ये हमारे पाकिस्तानियों के हालात हैं जिस वजह से आप कह सकते हैं कि वीज़े बंद हुए हैं। सबसे ज़्यादा बड़ी वजह यही है।
लाइबा, मुझे ये बताएं, आप मलेशिया में रहती हैं?
जी।
तो पहले ये बताएं, मलेशिया में आपके पास क्या क्या है?
दो फ्लैट्स हैं, कार है और अपना बिजनेस भी है।
इतनी अमीर कैसे हुई?
भीख मांग कर।
ये पक्की बात है?
जी जी।
भीख मांगती कैसे थी, क्या बहाना करती थी, क्या सारा करती थी?
नाबीना बनकर, हाथ में किताब पकड़कर और हर किसी को अपनी झूठी कहानी बतानी।
देख लिया आपने। तो जब पाकिस्तानियों को ये पता चल गया है कि भाई कौन मेहनत करने जाए, कौन खेत कोड़ने जाए, कौन मजदूरी करने जाए, कौन बोझा ढोने जाए, सबसे इजी है हाथ फैला दो भैया, दे दो दे दो दे दो, ये सबसे इजी काम है। तो बाहर भी कर रहे हैं और पाकिस्तान के भीतर भी कर रहे हैं। जो बेचारे जिनके पास पैसा नहीं है, जो वीजा और हवाई जहाज का टिकट लेकर बाहर जाकर डॉलर में, येन में, पौंड में, ये सब में कमाएं, तो बेचारे यहीं पे वो काम करना शुरू कर दिया है उन्होंने पाकिस्तान के भीतर ही, और ये हो रहा है। तो कुल जमा हालात बड़े ख़राब हैं और इनफैक्ट आर्मी का रोल तो इसमें है, आर्मी ही लेकर आई है अपनी आवाम को। ऐसे ऐसे क्यों? अभी शायद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कोई बयान दिया है सेना के ऊपर, आसिम मुनीर और उनकी फौज के ऊपर, बोला कि ये सारे काम धंधे बंद करो, बिजनेस की डिटेल तो ये क्या कर रहे हो तुम, जो असली काम है तुम लोग करो, ऐसे कुछ डिटेल दिया। आप सोचिए, तो चीफ जस्टिस साहब का भी लगता है कि टाइम आ गया है चीफ जस्टिस साहब का भी, आर्मी उनको भी नकेल कस देगी, उनको भी इधर उधर कर देगी, भेज देगी। मैं फिर कहता हूं, इसके जिम्मेदार पाकिस्तान की आवाम है। पाकिस्तान की आवाम जब तक इसके खिलाफ नहीं उतरेगी, पाकिस्तान की आवाम जब तक डेमोक्रेसी लेकर नहीं आएगी, पाकिस्तान का भला नहीं हो सकता। पाकिस्तान के लोगों को ऐसे ही भीख मांगनी पड़ेगी, पाकिस्तान के लोगों को बेईमानी करनी पड़ेगी, और ये सरासर सारी जिम्मेदारी पाकिस्तान की आवाम की है, पाकिस्तान की जनता की है। क्योंकि इतनी लालची, इतनी बेईमान जनता है कि उसको जहां दिखता है कि यार पांच रुपए का फायदा हो, ठीक है ठीक है ठीक है, फौज जिंदाबाद, फौज ने उसको एक बोटी डाल दी, फौज जिंदाबाद। आप असली प्रॉब्लम को समझिए, अपने हक को समझिए कि आपका हक क्या है।
जो आपके ऊपर मुसल्लत किए गए हैं, चाहे वो फौज हो चाहे वो नेता हो, आपको कुत्तों की तरह ट्रीट कर रहे हैं। दो बोटी डाल देते हैं, बिरयानी डाल देते हैं, उतने पे आप खुश हो जाते हैं। आपका हक ये नहीं है दो बोटी और एक बिरयानी। आपके हाथ में पावर है, पहचानिए इस पावर को। जब तक जूते मार के उतारेंगे नहीं इन लोगों को, कुछ नहीं हो सकता पाकिस्तान का। और मैं अगर गलत बोल रहा हूं तो आप मुझे साबित कीजिए। 76 इयर्स में क्या मिला है आप लोगों को? आपको सोचना है, इस सवाल का जवाब ढूंढना है और फिर सोचना है कि मैंने क्या बात कही। आप लोग जरूर बताएं कमेंट करके। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।